इंटरेस्ट ग्रुप किस तरह से, उनका क्या तरीक़ाकार होता है जिससे वो इन्फ्लुएंस करते हैं पॉलिसी फॉर्मुलेशन को या फ़ैसलों को किस तरीके से करते हैं। पहला जो अगर हम देखें जो पब्लिक सेक्टर है, जिसमें मैं मैंने सजेस्ट मैंने ये बताया था कि ब्यूरोक्रेसी है, एक बहुत बड़ा गवर्नमेंट का जो यूनिट है कह लें और कॉन्स्टिट्यूट एक important arm of the government है विच इज़ ब्यूरोक्रेसी, वो बहुत सी पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस करता है बहुत मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। एक तो ये है कि जो सिविल सर्वेंट्स हैं या सोसाइटी इस तरह से स्ट्रक्चर्ड होती है, हमारी सोसाइटी ख़ास तौर पे पाकिस्तान में हो या इवन जो आप सब कॉन्टिनेंट का कल्चर है उसमें आप देखें कि हर कोई एक दूसरे को जानता है, लिहाजा कुछ पॉलिसीज़ जो हैं जो डायरेक्टली सिविल सर्वेंट्स को इफ़ेक्ट करती हैं, इन्फ्लुएंस करती हैं, वो आम तौर पे सैलरी होती है और यानी तनख्वाह, तनख्वाह बढ़े कम ना हो। दूसरी चीज़ जो होती है प्रमोशन होती है। तीसरी चीज़ जो सिविल सर्वेंट्स को इफ़ेक्ट करती है वो परफॉर्मेंस मेजरमेंट करती है, यानी परफॉर्मेंस मेजरमेंट के सिस्टम्स ऐसे हों जो ज़्यादा से ज़्यादा सिविल सर्वेंट्स को फेवर करें, यानी वो इतने क्लियरली लेड डाउन ना हों। लिहाजा कोई भी पॉलिसी या कोई भी रिफॉर्म या कोई भी ऐसा फ़ैसला जो डायरेक्टली, ये चंद एक मैंने मिसालें दी हैं, डायरेक्टली इन चीज़ों को इफ़ेक्ट करती है, वो हमेशा इसको रेजिस्ट करते हैं। और उनका तरीका ये है कि आप देखें कि हर बजट में, चाहे वो प्रोविंशियल है चाहे वो फेडरल है, रेज इन सैलरी जो है वो ज़रूर होता है, चाहे ख़जाने में पैसे हों या ना हों, लेकिन ब्यूरोक्रेसी की तनख्वाहें ज़रूर बढ़ती हैं। अगरचे इसके बहुत से नेगेटिव असरात ये होते हैं कि अगर आपकी इकॉनमी ग्रो नहीं कर रही और आप सैलरीज़ बढ़ा रहे हैं तो इन्फ्लेशन बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन इस तरफ कोई तवज्जो नहीं होती। ये होता है कि सैलरी में रेज़ हो जाए, क्योंकि इसका एक साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट होता है लोगों के ऊपर। प्राइसेस बढ़ रही हैं वो अपनी जगह पे हैं और सैलरी का इफ़ेक्ट उन प्राइसेस से के इफ़ेक्ट से, इंक्रीज़ का इफ़ेक्ट उन प्राइसेस के इफ़ेक्ट से कम है, तो उसकी, क्योंकि इस सैलरी रेज़ का इफ़ेक्ट सिर्फ एक साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट होता है। और इसमें आप देखें कि सब बजट्स जो हैं वो इसी तरह से परफॉर्मेंस मेजरमेंट जो है, जितनी भी आप कोशिश कर लें कि बहुत क्लियरली कोई इसके लिए रूल्स बनाए जाएं और स्ट्रिक्टली इसको फॉलो किया जाए, तो इसमें भी बहुत सी रेजिस्टेंस जो है इसमें आता है। और ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट इंटरेस्ट ग्रुप है ब्यूरोक्रेसी का जो है।
इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो किस तरह से फ़ैसलों को इन्फ्लुएंस करते हैं। अगर हम आईएमएफ की मिसाल दें, जो पाकिस्तान ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का, और वर्ल्ड बैंक से पाकिस्तान लोन लेता है, तो इसमें बहुत सी जो है निगोशिएशंस होती हैं और ये थ्रू निगोशिएशंस जो हैं पॉलिसी इफ़ेक्ट होती हैं। इसकी एक मिसाल ये है कि वैल्यू एडेड टैक्स जो है दो हज़ार आठ नौ में जब इसको लगाया गया तो यहाँ से पाकिस्तान की, जिसको वैट मोड में कहते हैं, तो उसके ऊपर काफ़ी रेजिस्टेंस हुई, क्योंकि इसके बीच में जो इफ़ेक्ट इफ़ेक्टेड लोग थे वो बिज़नेस लोग के भी लोग थे और लिहाजा उनका प्रेशर काफ़ी था। लिहाजा इस चीज़ को ज़रा थोड़ा दूसरा नाम दे के और for a very long time इस पर काफ़ी रेजिस्टेंस रहा। सो इंटरेक्शन, बहुत सी चीज़ें जो है टैक्सेस इंक्रीज़ कर दें, हम अपने डेफिसिट को कम कर लेंगे, हम रिफॉर्म्स लें, लिबरलाइज कर लें, ये सारी चीज़ें जो हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की इन्फ्लुएंस से पाकिस्तान की पॉलिसीज़ को इफ़ेक्ट करती हैं। लोन्स निगोसिएशन के अब रिफॉर्म्स, जितने मैक्रो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो हैं ये सारे जो हैं इसी से जो है वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू जो हैं वो पॉलिसीज़ में जो तब्दीली आती है बहुत सी, वो लोन्स और स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम के थ्रू आती है। फिर प्राइवेट सेक्टर में स्टैंडिंग कमेटीज़ के जो अगर इस तरह की हैं कि रिफॉर्म्स करने हैं, तो स्टैंडिंग कमेटीज़ जो होती हैं उसमें प्राइवेट सेक्टर के भी मेम्बरान जो हैं वो शामिल होते हैं और वो उनसे इनफॉर्मल निगोशिएशंस भी होती हैं, इनफॉर्मल रिलेशनशिप्स भी होते हैं लेजिस्लेटर्स के, और वो इस तरह से मुख्तलिफ़ तरीके से लॉबिंग से और इंडिविजुअल एसोसिएशंस जो हैं अपनी फर्म्स की एसोसिएशंस की जैसे किया, तो वो इन्फ्लुएंस करते हैं अपनी एसोसिएशंस के थ्रू। फिर कंसल्टेशन होती है और बहुत से फैसले जो होते हैं प्राइवेट सेक्टर जिनको इन्फ्लुएंस करता है वो कहते हैं over the breakfast table, breakfast table पे यानी इनफॉर्मल मीटिंग्स जो हैं उससे होते हैं। पिटिशंस और थ्रेट्स भी होती हैं जिसका इस्तेमाल किया जाता है, पिटिशंस की जाती हैं किसी चीज़ को, किसी पॉलिसी को रोकने के लिए या किसी पॉलिसी में अमेंडमेंट, प्रोटेस्ट्स होते हैं, डेमोन्स्ट्रेशंस होती हैं। ये मुख्तलिफ़ तरीके हैं जो पॉलिसीज़ को आ, को आप इन्फ्लुएंस करते हैं पॉलिसी फॉर्मुलेशन को।
मीडिया एक बहुत प्लेयर है। ये थ्रू इट्स डिस्कशन फोरम होते हैं, आपने मीडिया पे सुने होंगे। uh, फिर आउटरीच प्रोग्राम होते हैं, बहुत से uh, ऐसे गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स को मीडिया दिखाता है जिसमें गवर्नमेंट के फेलियर को आइडेंटिफाई किया जाता है और प्रोग्राम्स ऐसे प्रोग्राम्स भी दिखाता है जिसमें कोई सक्सेसफुल एक्सपीरियंस हो गवर्नमेंट का। तो मीडिया एक बहुत इम्पॉर्टेंट प्लेयर है जो पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करता है। ये एक कैरिकेचर है जिसमें सिर्फ ये बताया गया है कि मुझे वोट दो, मैं किसी इंटरेस्ट ग्रुप से बिलोंग नहीं करता। और वो कौन है? वो शख्स वो है जो गरीब है, जिसका कोई इंटरेस्ट ग्रुप नहीं है और उस वो वोट मांग रहा है सिर्फ ये कह के कि I don't belong to any interest group.